Cremaffin syrup, इस सिरप में मुख्य रूप से लिक्विड पैराफिन एवं milk of magnesia as a active ingredient डाले गए हैं। आइए Cremaffin syrup का mechanism of action, use, dose एवं इसके इस्तेमाल से होने वाले साइड इफेक्ट को देखते हैं। Mechanism of action, Cremaffin syrup में मौजूद लिक्विड पैराफिन स्टूल यानी मल को नरम और चिकना करने का काम करता है एवं milk of magnesia intestinal tract में ऑस्मोटिक इफेक्ट को बढ़ाकर पानी को अंदर की ओर खींचता है, जिससे कि स्टूल यानी मल सॉफ्ट हो जाता है और आसानी से मल का त्याग हो जाता है। यूजेज, इसका इस्तेमाल स्टूल सॉफ्टनर की तरह किया जाता है। साथ ही साथ इसका इस्तेमाल एसिडिटी, इंडाइजेशन, अल्सर, कंस्टिपेशन होने पर भी किया जाता है। डोज, इसे 15 से 30 एमएल प्रतिदिन वयस्क व्यक्ति के द्वारा लिया जा सकता है। इसके इस्तेमाल करने पर निम्न साइड इफेक्ट देखे जा सकते हैं, जैसे कि एनल इरिटेशन, सीपेज। यह एक ऐसा कंडीशन है जिसमें रोगी को मल का त्याग अपने आप हो जाता है। डायरिया, लॉस ऑफ एपेटाइट यानी भूख की कमी, टायर्डनेस यानी थकान। ऐसा कुछ लक्षण दिखे तो दवा को तुरंत रोक दे एवं अपने डॉक्टर से संपर्क करें। हमारे वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।